पाकिस्तान के सबसे बड़े Nuclear Scientist डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का रविवार सुबह पिचासी साल की उम्र में निधन हो गया। उन्होंने मुस्लिम देशों का पहला एटॉमिक बम बनाया था, इसलिए उन्हें इस्लामिक न्यूक्लियर बम का जनक कहा जाता है। उन पर कई देशों को परमाणु तकनीक बेचने के आरोप भी लगे थे। उन्हें शनिवार रात को सांस लेने में तकलीफ हुई थी, जिसके बाद उन्हें रविवार सुबह अस्पताल पहुंचाया गया। रविवार सुबह उनका निधन हो गया। भारत ने मई उन्नीस सौ अंठानवे में राजस्थान के पोखरण में पांच न्यूक्लियर बम का परीक्षण किया था। इसके जवाब के तौर पर डॉक्टर कादिर की अगुवाई में पाकिस्तान ने भी न्यूक्लियर परीक्षण किया। इसके बाद वे सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि इस्लामिक दुनिया में हीरो बन गए थे। इस परीक्षण के बाद पाकिस्तान परमाणु हथियार रखने वाला मुस्लिम देशों में अकेला और दुनिया का सातवां देश बन गया। Abdul Qadeer Khan का जन्म एक अप्रैल 1936 को मध्य प्रदेश के भोपाल में हुआ था। बंटवारे के समय उनका परिवार पाकिस्तान चला गया। डॉक्टर कादिर खान पाकिस्तान के पहले नागरिक थे जिन्हें तीन प्रेसिडेंशियल अवार्ड दिए गए। उन्हें दो बार निशान इम्तियाज और एक बार हिलाल ए इम्तियाज से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ अंठानवे में यूएस न्यूज़ वीक मैगजीन ने एक रिपोर्ट पब्लिश करके डॉक्टर खान पर आरोप लगाया था कि उन्होंने इराक को न्यूक्लियर सीक्रेट बेचे। कुछ साल बाद तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने खुफिया जांच कराई, जिसमें सामने आया कि डॉक्टर खान ने ईरान, नॉर्थ कोरिया, लीबिया और इराक को भी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी बेची है। इसके बाद जब डॉक्टर खान ने अपने ऊपर लगे आरोपों को कबूला तो तत्कालीन पाकिस्तान राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ ने 2002 में उन्हें Nuclear Program से हटा दिया। इस कबूलनामे ने अंतर्राष्ट्रीय मीडिया में हड़कंप मचा दिया। यूएस टाइम मैगजीन ने उन्हें मर्चेंट ऑफ मेनेस यानी तबाही का सौदागर नाम दिया था। 2004 में उन्हें हाउस अरेस्ट में रखा गया। उनकी गिरफ्तारी और मुशर्रफ सरकार का अमेरिकी सरकार की तरफ झुकाव देखते हुए कई राजनीतिक पार्टियां और पाकिस्तान नागरिक उनके समर्थन में उतर आए और उन्हें राष्ट्रीय हीरो बना दिया। इसके बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री यूसुफ रजा गिलानी ने उनके खिलाफ सारे आरोपों को हटा दिया। आज की न्यूज़ में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।